Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं kala chana की सब्ज़ी बनाना आपको सिखाऊंगी। इसके लिए मैं cooker में मस्टर्ड ऑयल डालूंगी। इसके बाद इसमें मैं आधा चम्मच जीरा डालूंगी और कटी हुई हरी मिर्च डालूंगी एक और दो तेज़ पत्ते डालूंगी। इसके बाद मैं इसमें दो कटे हुए प्याज डालूंगी, बारीक कटे हुए प्याज, और इसके बाद मैं इसे सौटे कर लूँगी। सौटे करने के बाद जब तक प्याज ट्रांसपेरेंट होता है तब तक मैं इसे भूनूंगी। इसके बाद मैं इसमें मसाले डालूंगी। मसालों में मैंने लिया है धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, नमक, गोल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। ये सारे मसाले मैं अभी एक साथ इसमें डाल दूंगी। ये बहुत ही कम समय में बनने वाली रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाती है। अगर आपके पास समय कम है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अब मैं इन सारे मसालों को अच्छे से सौटे करूंगी। इसके बाद मैं इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालूंगी। उसके बाद मैं इसे सौटे करूंगी। सौटे करने के बाद इसे मैं थोड़ी देर तक पकाऊंगी, लगभग तीन चार मिनट तक मैं इसे अच्छे से पकाऊंगी। इसके बाद मैं इसमें अब काले चने डालूंगी जो मैंने चार घंटे पहले ही उबाल भिगो के रख दिए थे। अब मैं इसे थोड़े देर चार पाँच मिनट तक फ्राई करूंगी, अच्छे से भूनूंगी। और इसमें मैं जिंजर गार्लिक का डेढ़ चम्मच पेस्ट इसी स्टेज पर मिलाऊंगी। इस समय जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने से स्वाद अलग लेवल पे आता है, इसलिए मैं इस समय ही इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल रही हूँ। ऐसे चार पाँच मिनट तक मैंने भुना है। इसके बाद मैं इसमें दो कप पानी डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसे cooker को बंद करके चार से पाँच सीटियाँ लगाऊंगी। ये देखिए, अब मैंने चार से पाँच सीटियाँ लगा दी हैं। अब मैं इसे निकाल के दिखा रही हूँ। इसका टेस्ट काफ़ी उभर के आता है और इसमें जो प्याज, इसमें मैं धनिया का पत्ता इस स्टेज में डालूंगी और इसे अच्छे से मिला लूँगी। और उसके बाद हम अपने बोल में इसे सर्व करेंगे। ये देखिए कितना रोगन इसका कितना अच्छा लग रहा है और ये कितना मतलब टेस्टी लग रहा है, स्पाइसी लग रहा है। ये झटपट बनने वाली रेसिपी है।